नमस्कार मैं कुंदन मिस्रा आप देख रहे हैं जनमित्र चैनल अभी मैं मौझूद हूँ सुगवली जीला परसद छेतर संख्या 5 में जहां आप देख रहे हैं इराके जाजी लोगों के बीच पहुच रहे हैं और अपना जन संख पर्क लगातार जो एसो कर रहे हैं क्या समस्या देखा उन्होंने छेतर संख्या 5 के जीला परसद छेतर संख्या में आईए हम उनसे जानते हैं मैं छेत भ्रह्मन के दोरां बहुत सारी समस्याय देखा जिसमें सबसे पहले 12 सुत्री मांग है मैं एक ग्यापन तयार किया हूँ वह ग्यापन मैं बर्तमान मन्य बिधायक इंजिनियर सशी भूसंजी को दूँगा और इस ग्यापन में जो भी हमारी मांगे हैं बारह उसको पूरा कराने के लिए प्रयास करूँगा जिसमें सड़क एक नंबर में है जनता चोक से नकर देई तक सड़क बर्सात से पहले मरमत कराना दूसरी है पजभिडवा से स्यामपूर सड़क जो संबेदक के दवारा तिन सालों में अभी तक पूरा नहीं किया गया जिसको पूरा करूआना देवदातवा नहर चोग से परसावना नहर चोग तक नहर पर सड़क का कार्ज और निर्मार कराना परसावना नहर चोग से नकरदेई नहर चोग तक नहर पर सड़क का निर्मार स्यामपूरी स्कूल से बरवा गाउ जाने वाले सड़क का निर्मार रगुनाथ पूर करमवा पीएसी का भवन का जिर्नोंद्वार एवं भवन में पीएसी की पूरी बेवस्ता कराना उसके लिए मैं रखाऊंँ साथवा है मुस्वा से दक्षनी मनसिंग है के सबी ग्रामों में सड़क का जीर्णों द्वार एवं निर्मान कार्ज आठ में है स्यामपूर स्कूल से स्यामपूर गाओं के इट सोलिंग वाले रास्ता पर PCC कार्ज नौ में है धर्मिनिया एस्टेशन से चैनपूर जाने वाले रास्ता में नहर चौक तक रोड एवं उसमें पूल का निर्मान कार्ज दस में है परसावना गाओं से पजियडवा एवं पचविडवा जाने वाले रोड में मरमत कार्ज एगारा है करमवा जाने वाले रोड में ध्वस्त जो नौ निर्मित पूल था उस पूल को अजिर्णो द्वार बारा हुआ है कि रगनात्पूर करमवा बजार पर जल से जल पुलिस पिकेट खुले उधर की छेत्र के जो भी जनता है उसकी मुलभूत समस्या है और यह समस्या से मैं मन्य विधायक जी को अवगत कराना चाहता हूं और इस कार्ज के लिए मैं हमेशा प्रयास करूंगा और जनता की जो समस्या है उसकी मांग करते रहूंगा और अनवरत जब तक पुरा नहीं होगा इस लडाई को मैं जारी रखूंगा